हेलो दोस्तों, स्वागत है हमारे YouTube channel Krishna classes nayaganj में। दोस्तों आज हम लोग मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन GK का पढ़ेंगे, तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं। तो हम लोग का पहला क्वेश्चन है, सत्यमेव जयते यहाँ से लिया गया है। ऑप्शन है गीता, मुंडकोपनिषद, रामायण और मनुस्मृति। तो हम लोग का राइट आंसर होगा option number B. Option number B हम लोग का राइट आंसर होगा मुंडकोपनिषद। चलिए हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हम लोग का, वंदे मातरम का अंग्रेजी में अनुवाद किसने किया? ऑप्शन है बंकिम चंद्र, रविंद्रनाथ टैगोर, अरविंद घोष और सत्यजीत रे। तो हम लोग का राइट आंसर होगा option number C Aurobindo Ghosh. Option number C हम लोग का राइट आंसर होगा। चलिए हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हम लोग का, तमिलनाडु में पाई जाने वाली मुख्य जनजाति है। ऑप्शन है इरुला, चांग, गारो और खोंड। तो हम लोग का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए हम लोग का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए इरुला। चलिए हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हम जलियांवाला बाग कहाँ पर है? ऑप्शन है लुधियाना, रोहतक, अमृतसर और दिल्ली। तो हम लोग का राइट आंसर होगा option number C Amritsar. Option number C हम लोग का राइट आंसर होगा। चलिए हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। तो हम लोग का क्वेश्चन है, भारत में प्रथम ऊनी कपड़ों की मिल कहाँ खोली गई? ऑप्शन है पानीपत, लुधियाना, कानपुर और आगरा। तो हम लोग का राइट आंसर होगा option number C Kanpur. Option number C हम लोग का राइट आंसर होगा। भारत में प्रथम ऊनी कपड़ों की मिल कानपुर में खोली गई थी। चलिए हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हम लोग का, चंपारण सत्याग्रह का आरंभ कब हुआ? ऑप्शन है उन्नीस सौ उनतीस, उन्नीस सौ सत्रह, अठारह सौ सत्तावन और उन्नीस सौ छियालीस। तो हम लोग का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी उन्नीस सौ सत्रह। ऑप्शन नंबर बी हम लोग का राइट आंसर होगा। चंपारण सत्याग्रह आंदोलन उन्नीस सौ सत्रह में हुई थी। चलिए हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को देख। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हम लोग का, अठारहवीं शताब्दी में किस देश ने जर्मनी पर शासन किया? ऑप्शन है इंग्लैंड, ऑस्ट्रेलिया, फ्रांस और चीन। तो हम लोग का राइट आंसर होगा option number B Austria. Option number B हम लोग का राइट आंसर होगा। चलिए हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हम लोग का, नेक्स्ट क्वेश्चन है हम लोग का, अबेकस की खोज इस दौरान हुई। ऑप्शन है सिंधु सभ्यता काल, ईरानी सभ्यता काल, ग्रीक सभ्यता काल और रोमन सभ्यता काल। तो हम लोग का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी ग्रीक सभ्यता काल। ऑप्शन नंबर सी हम लोग का राइट आंसर होगा। चलिए हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हम लोग का, भारतीय झंडे में चक्र का रंग है। क्या है नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग का? भारतीय झंडे में चक्र का रंग है। ऑप्शन है नीला, लाल, केसरी और काला। तो हम लोग का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए नीला। ऑप्शन नंबर ए हम लोग का राइट आंसर होगा। भारतीय झंडे में चक्र का रंग नीला है। चलिए हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हम लोग का, उत्तर प्रदेश का राजकीय फूल क्या है? क्या है नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग का? उत्तर प्रदेश का राजकीय फूल क्या है? ऑप्शन है कमल, पलाश, गेंदा और गुलाब। तो हम लोग का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी पलाश। ऑप्शन नंबर बी हम लोग का राइट आंसर होगा। चलिए हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हम लोग का, अमजद अली खान किस यंत्र बजाने के लिए जाने जाते हैं? ऑप्शन है सरोद, सारंगी, सितार और तबला। तो हम लोग का राइट आंसर होगा option number A sarod. Option number A हम लोग का राइट आंसर होगा। अमजद अली खान सरोद यंत्र बजाने के लिए जाने जाते थे। चलिए हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हम लोग का, गुरु गोविंद सिंह की शिक्षा कहाँ हुई और उन्होंने पर्शियन कहाँ सीखी? ऑप्शन है लाहौर, अमृतसर, पटना और अम्बाला। तो हम लोग का राइट आंसर होगा option number C Patna. Right answer क्या होगा हम लोग का? Option number C. चलिए हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। तो दोस्तों आगे पढ़ने से पहले आप लोग से एक रिक्वेस्ट है कि आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि हमारे हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचे। चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं। तो हम लोग का क्वेश्चन है, मेगास्थनीज चंद्रगुप्त मौर्य के कार्यकाल में क्या था? ऑप्शन है आक्रमणकारी, राजदूत, पुजारी और मंत्री। तो हम लोग का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी राजदूत। ऑप्शन नंबर बी हम लोग का राइट आंसर होगा। मेगास्थनीज चंद्रगुप्त मौर्य के कार्यकाल में राजदूत थे। चलिए हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हम लोग का, नेशनल हेराल्ड समाचार पत्र किसने प्रारंभ किया था? ऑप्शन है मोतीलाल नेहरू, जवाहरलाल नेहरू, इंदिरा गांधी और राहुल गांधी। तो हम लोग का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी ने जवाहरलाल नेहरू। ऑप्शन नंबर बी हम लोग का राइट आंसर होगा जवाहरलाल नेहरू। चलिए हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। तो नेक्स्ट तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हम लोग का, कौन महलों का शहर कहलाता है? ऑप्शन है पटना, कोलकाता, चंडीगढ़ और लखनऊ। तो हम लोग का राइट आंसर होगा option number B Kolkata. Option number B हम लोग का राइट आंसर होगा। कोलकाता महलों का शहर कहलाता है। चलिए हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं।
तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हम लोग का, किस भारतीय क्रांतिकारी को जेल का कमरा अब एक पर्यटक स्थल है? ऑप्शन है वीर सावरकर, कन्हैया, जयप्रकाश नारायण और अन्ना हजारे। तो हम लोग का राइट आंसर होगा option number A Veer Savarkar. Option number A हम लोग का राइट आंसर होगा। तो चलिए हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हम लोग का, यह हिंदी साहित्य के एक प्रसिद्ध आलोचक थे। ऑप्शन है नामवर सिंह, हरिशंकर प्रसाद, जयशंकर प्रसाद और दीनबंधु निराला। तो हम लोग का राइट आंसर होगा option number A Namvar Singh. Option number A हम लोग का राइट आंसर होगा। नामवर सिंह ही हिंदी साहित्य के एक प्रसिद्ध आलोचक थे। चलिए हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हम लोग का, पद्मावत के लेखक कौन थे? ऑप्शन है कबीर, तुलसीदास, जायसी और निराला। तो इसका राइट आंसर होगा option number C Jaisi. Option number C हम लोग का राइट आंसर होगा। पद्मावत के लेखक जायसी थे। तो चलिए हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हम लोग का, ब्रह्मपुत्र नदी बांग्लादेश में क्या कहलाती है? क्या है नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग का, ब्रह्मपुत्र नदी बांग्लादेश में क्या कहलाती है? ऑप्शन है पद्मा, जमुना, दिहांग और भीमा। तो हम लोग का राइट आंसर होगा option number B. Option number B हम लोग का राइट आंसर होगा। ब्रह्मपुत्र नदी बांग्लादेश में जमुना कहलाती है। तो चलिए हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हम लोग का, श्वेत रक्त कणिकाएं कितने प्रकार की होती है? क्या है नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग का, श्वेत रक्त कणिकाएं कितने प्रकार की होती है? ऑप्शन है तीन, चार, पाँच और छः। तो हम लोग का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। क्या होगा हम लोग का right answer? Option number C, पाँच, यानी श्वेत रक्त कणिकाएं पांच प्रकार की होती है। तो चलिए हम लोग अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। तो दोस्तों हमारी नेक्स्ट क्वेश्चन और आखिरी क्वेश्चन क्या है, हल्दी पौधे किस भाग से प्राप्त होती है? क्या है हमारे क्वेश्चन, हल्दी पौधे के किस भाग से प्राप्त होती है? तो ऑप्शन है तना, जड़, फूल और फल। तो हम लोग का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। क्या होगा हम हम लोग का राइट आंसर? क्या होगा हम लोग का right answer? Option number A, तना। हल्दी पौधे के तना भाग से प्राप्त होती है। बाकी वीडियो को यहीं पे समाप्त करते हैं। वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, और साथ ही कमेंट बॉक्स में ये भी बताइएगा कि आप लोग को इक्कीस क्वेश्चन में आप लोग को कितना क्वेश्चन सही हुआ, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। चलिए हम लोग नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। धन्यवाद।